महिला कांस्टेबल के खाते से चालीस हजार रुपये निकाले जाने का मामला कोतवाली थाने में दर्ज किया गया है। इस संबंध में पीड़िता के पति महेंद्र सिंह जाट ने मामला दर्ज कर बताया कि उसकी पत्नी पुलिस कांस्टेबल है, जो कि फिलहाल पुलिस लाइन में तैनात है। कांस्टेबल का बैंक खाता Taranagar स्थित बैंक में है। उसकी पत्नी महिला कांस्टेबल सुमन देवी के खाते से किसी ने चालीस हजार रुपये से अधिक की राशि निकाल ली। मामले की जांच कर रहे एएसआई गिरधारी लाल सैनी ने बताया कि डाबड़ी बड़ी निवासी महेंद्र सिंह ने रिपोर्ट दी कि उसकी पत्नी सुमन देवी राजस्थान पुलिस में नौकरी करती है, जो वर्तमान में पुलिस लाइन में तैनात है। उसका बैंक खाता Taranagar स्थित बैंक में है। गत 22 अप्रैल को किसी अज्ञात व्यक्ति ने धोखाधड़ी कर खाते से चालीस हजार अट्ठासी रुपये निकाल लिए। इसकी जानकारी तीन मई को सुमन की सैलरी आने के बाद स्टेटमेंट चेक करने पर पता चला। किसी अज्ञात व्यक्ति ने एटीएम से धोखाधड़ी कर रुपए निकाले हैं।